Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपके लिए जो थालपोश लेके आई हूँ वो मैंने ना ये तीन कलर और एक कलर और है ब्लू कलर का, वो मैंने वो है उन सबसे बनाऊँगी। और मेरे पास ये सारे बचे हुए कलर रखे हुए थे तो मैंने उनसे बनाया है। और हाँ, क्रोशी का जो साइज़ है वो 2.75 mm का है, मैंने आपको शुरू में ही बता दिया है। फिर आप बोलते हो कि आपने नहीं बताया, फिर आप पूछते हो। तो चलिए, अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कर देना, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए सबसे शुरू में हम है ना वाइट कलर वाला है ना लगाना शुरू करते हैं और इसमें पहले नॉट लगा लेते हैं। और इसमें अप्रोक्स मेरी 20 ग्राम से भी कम ऊन लगी है, तो आप उस हिसाब से ना मैं आपको बता देती हूँ। और ये चार एम एम की नहीं, मतलब फोर प्लाई बोलते हैं ना, फोर प्लाई की ऊन है। तो चलिए ये मैंने ना ये छः चेन ली और लास्ट वाली चेन में डाल के एक राउंड बना लिया। फिर ये देखिए तीन चेन ली और इसी में डाल के देखिए एक बार है ना ये क्रोशे के ऊपर ऊन को लिया, फिर इसमें डाला दो बार ऊन को क्रोशे के ऊपर और ये तीन बार। अब हम इन सभी को एक साथ निकाल देंगे, एक साथ कर लेंगे। देखिए फिर हम एक दो, दो चेन लेंगे, फिर इसमें डालेंगे और फिर से है ना एक एक देखिए तीन बार हम क्रोशे के ऊपर ऊन को ले लेंगे और फिर सबको एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर दो चैन लेंगे और फिर इसी तरह से पफ बनाएंगे। तो ये हमारा पफ वाला जो थालपोश है वो मतलब इसी तरह से छोटे-छोटे पफ बनाते हुए हम बनाएंगे। और पता है इसमें ना इतनी जल्दी बन जाता है ना ये, जितना टाइम मुझे आपको बताने में लगेगा ना उतने ही टाइम में मैंने ये पूरा का पूरा थालपोश बना लिया है। तो ये देखिए मैंने इस तरह से है ना इसमें कुछ पफ बना लिया और लास्ट वाली जो चेन बनाई थी ना शुरू में हमने, उसमें डाल के हम इसे कर लेंगे। तो ये टोटल जो हमारे पफ हैं वो सात मैंने इसमें बनाए हैं। तो ये देखिए हमने दो, ये तीन, तीन चेन ले ली और अब जो हमने यहाँ पे दो चेन ली थी ना उसमें डाल के हम एक पफ बनाएंगे। पफ बनाना मैंने आपको बता ही दिया है कि तीन बार क्रोशे के ऊपर हम धागे को लेंगे उनको, फिर हम दो चैन बनाएंगे और फिर इसी में डाल के एक और पफ बनाएंगे, यानी कि एक चैन पे हमें दो पफ बनाने हैं इस तरह से। ये देखिए बना लिया, दो पफ हम इसके अंदर हो गए, एक दो, फिर दो चैन लेंगे, फिर आगे वाली चैन पे डालेंगे और एक पफ बनाएंगे, फिर दो चैन लेंगे, फिर एक पफ बनाएंगे। तो इसी तरह से है ना हमें ये ना पूरे को बनाना है।
और पता है इसमें ना मतलब हमें ना बहुत कम टाइम में ना हम इसे बना लेंगे, क्योंकि इसे बनाने में और देखने में ना इसमें चाहे हम जितने चाहे कलर लगा सकते हैं, ये बनाने में ऐसे ही होता है। तो एक एक चैन में दो दो पफ बना के हम ये पूरा कंप्लीट करेंगे। तो ये कंप्लीट करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है और जहाँ पे हमने शुरू में चैन ली थी वहीं पे डाल के हम इसे जॉइंट कर देंगे। और अब हम इसमें क्या करेंगे, यहीं पे ये वाली ऊन को हम कट कर देंगे। और कट करने के बाद अब हम इसमें ना ये येलो वाली ऊन लगाएँगे। आप चाहें तो इसे एक कलर में भी बना सकते हैं, अगर आपको मन नहीं है कि आप इसमें बहुत सारे कलर लगाएँ तो आप इसमें सिर्फ एक कलर लगाइए, ये एक कलर में भी सेम तरीके से ही बनेगा। तो ये देखिए येलो वाली ऊन ली, इसे हमने नॉट लगाया और जहाँ पे हमने कट किया था उसके आगे जो ये चैन थी ना उस चैन में डाल के हमने इसे जॉइंट कर लेंगे सिंपल क्रोशिया से, ये इस तरह से ये हमने जॉइंट कर लिया है। जॉइंट करने के बाद एक दो तीन, तीन चैन ली और इसी में डाल के एक पफ बनाएंगे। ये देखिए ये तीन बार क्रोशिया के ऊपर, अब सभी को एक साथ निकाल लेंगे। फिर हम दो चैन लेंगे और इसी में डाल के हम एक पफ बनाएंगे। देखिए ये बनाया, अब इन सभी को एक साथ निकाल लेंगे हम। देखिए इसमें हमें ना निकालने से पहले ही दूसरी जो चैन है उसमें डाल के ये तीन बार फिर से क्रोशिया के ऊपर लेंगे और अब इन सारों को एक साथ निकालेंगे। एक हमने पफ इधर साइड से लिया और एक इधर साइड से, तब हमने इन सभी को एक साथ निकाला है। फिर दो चैन लेंगे और देखिए ये अगले वाले में हमें नहीं करना है, जैसे मैं कर रही हूँ ना ये वाला हमें नहीं करना है। हमें क्या करना है कि जिसमें हमने पहले पफ बनाया था ना, देखिए मैं आपको ये इसलिए बताती हूँ कि सब यही गलती करते हैं, जिसमें हमने ना पहले बनाया था उसी में डाल के हम देखिए ये पफ ले रहे हैं। फिर हम अगली चैन में डालेंगे, फिर तीन बार क्रोशिया के ऊपर लेंगे उनको इस तरह से, और अब हम इन सभी को एक साथ निकाल लेंगे। ये तीन इधर से और तीन उधर से है ना, तो तब हम इन सबको एक साथ इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए ये हमने दोनों को एक साथ निकाल लिया है। अब इसके बीच में हम फिर से दो चैन लेंगे, दो चैन लेके एक पफ हम इसी में बनाएंगे। देखिए आगे नहीं बनाना है हमें, ये मेरा यहाँ पे ना गलत हो गया, क्योंकि जो मैं आपको जो बताती रहती हूँ ना वो वो बताती हूँ जो मैं खुद गलतियाँ करती हूँ। जो मैं गलतियाँ करती हूँ मैं नहीं चाहती हूँ कि आप भी करें, तो इसलिए मैं आपको हर चीज़ बता के चलती हूँ। देखिए ये जो हमें एक पफ बनाना है ये हमें यहीं पे बनाना है, फिर आगे वाली चैन में डाला, फिर तीन बार क्रोशिया के ऊपर लिया, तो ये छः बार हमारा क्रोशिया के ऊपर आ गया। अब हम इन सभी को एक साथ निकाल देंगे। तो ये देखिए ये दो पफ का हमें एक बनाना है, दो चैन लेनी है हमें, और फिर से हम इसी में डाल के एक पफ बनाएंगे।
इस तरह से। फिर अगले वाले में डालेंगे, फिर एक पफ बनाएँगे, देखिए इस तरह से, और इन सबको एक साथ हम निकाल देंगे। तो इसी तरह से ना हम ये पूरे में पफ बना लेंगे और पूरे में बनाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसा लगता है। ये देखिए, ये हमारा इधर वाला ये एक पफ रह गया है। अब हमें क्या करना है, इसमें ना इधर साइड एक पफ बनाएंगे और उसमें इसे जोड़ देंगे। ये देखिए, ये एक बार क्रोशे के ऊपर लिया, ये दो बार और ये तीन बार। अब हम इन्हें नहीं निकालेंगे, इसके साथ जोड़ते हुए तब हम इन सबको एक साथ निकालेंगे इस तरह से। ये देखिए, जोड़ते हुए हमने इसे निकाल दिया है। तो ये हमारा पूरा का पूरा इस तरह से पूरा बन गया है। अब हम इसमें एक चैन, दो, तीन, तीन चैन ली और जो ये आगे हमने दो चैन बनाई थी ना, उसमें डाल के देखिए इस तरह से एक पफ बना रहे हैं। सभी को एक साथ निकाल लिया, फिर दो चैन ली और फिर इसी में डाल के हमने एक और पफ बना लिया और सभी को एक साथ निकाल दिया। तो ये एक चैन में हमने दो पफ बना लिए। फिर हम क्या करेंगे, एक चैन लेंगे और एक चैन लेके अब देखिए ये जो अगले वाली दो चैन है ना, इसमें डालेंगे और इसमें पहले एक पफ बनाएंगे इस तरह से, यहीं पे निकाल लेंगे ये, फिर दो चैन लेंगे और फिर इसी में डाल के एक और पफ बना लेंगे। देखिए एक बार, ये दो बार और ये तीन बार क्रोशे के और सारे एक साथ निकाल दिए। फिर एक चैन लेंगे। तो आपको ये समझ आ गया होगा कि हमें जो बनाना है, ये पफ के बीच में जो हमें दो दो चैन बनानी है और एक पफ से दूसरे पफ पे जाने के लिए एक चैन बनानी है। तो ये आपको समझ आ गया होगा। अब हम यहाँ पे ये ना इसे जॉइंट कर देंगे और जॉइंट करने के बाद यहीं पे हम इस वाली ऊन को कट कर देते हैं। अब मैं इसमें ना ब्लू वाली ऊन लगाऊंगी, तो ब्लू वाली ऊन को हम इसी के साथ यहीं पे जोड़ लेंगे। पहले इसमें नॉट लगा लेंगे इस तरह से और ये येलो वाली ऊन में इसे जोड़ लेंगे। देखिए इसे इसे खींच देंगे और यहाँ पे कट कर देंगे। देखिए फिर हम इसमें तीन चैन लेंगे और ये जो दो पफ है ना, ये देखिए दो पफ, दो चैन ली थी ना दोनों पफ के बीच में, उसमें हमें ना फिर से ऐसे ही सेम तरीके से बनाना है, एक पफ बनाना है, एक सेकेंड, ये देखिए एक पफ बनाना है, दो चैन लेनी है और फिर इसी में डाल के एक और पफ बनाना है।
देखिए दो बार, ये तीन बार। अब हम इन सबको एक साथ निकाल देंगे। देखिए, और अब हमने जहाँ पे ना यहाँ पे एक चैन बनाई थी, अब वहाँ वहाँ पे दो चैन बनाएँगे, यानी कि बस अब हम इसे ना इस वाली चैन को बढ़ाते जाएँगे। देखिए ये जो आगे वाली दो चैन थी इसमें डालेंगे दोनों पफ के बीच में, फिर से पहले एक पफ बनाएँगे, दो चैन लेंगे और फिर एक पफ बनाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने ना जैसे ये पफ बनते जा रहे हैं ना, दो दो पफ, ऐसे ही हमें ऊपर तक बनाते जाना है। और जो हमने ये बराबर में चैन ली है, देखिए ये तो हमें दो ही रखनी है, ये ऊपर तक हमारी चैन दो ही जाएँगी, जो दोनों पफ के बीच में चैन है ना वो दो ही रहेगी। और ये हमने यहाँ पे एक बनाई थी, अब एक के बाद हम यहाँ पे दो बना रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमने पहले एक बनाई थी ना, अब दो बना रहे हैं। तो यहाँ पे इसी तरह से ये पफ बना लेंगे। तो सेम तरीके से हम ये पूरा कंप्लीट करेंगे और इसके ऊपर भी हम इसी तरह से बनाते जाएँगे। देखिए एक के ऊपर हमने दो बनाई थी, फिर दो के ऊपर तीन बनाई। देखिए यहाँ पे एक के ऊपर हमने यहाँ पे दो बनाई थी, यहाँ तीन, ये चार, ये पाँच और ये छः। तो इसी तरह से ना हम एक एक करके बढ़ाते जाएँगे। और हाँ, अगर आपका ये कटोरी जैसा हो जाता है तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगी, आप लास्ट तक ज़रूर देखना कि हम इसमें क्या करेंगे ऐसा कि ये बिल्कुल भी कटोरी जैसा नहीं होगा और ये अच्छे से बनता जाएगा। तो ये देखिए ये हमने है ना यहाँ पे अब कितनी चैन बना ली है, ये बना के यहाँ पे जो हम शुरू में चैन लेते हैं ना उसमें इसे जोड़ देंगे इस तरह से। जोड़ने के बाद फिर से तीन चैन लेंगे। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था ना, ये जो हमारे दो पफ हैं ये सेम तरीके से ही बनते जाएंगे। देखिए एक पफ बना लिया, फिर दो चैन लेंगे और इसी में डाल के एक और पफ बनाएंगे इस तरह से, और इन सबको भी एक साथ निकाल देंगे। तो ये दो पफ हो गए। अब हम यहाँ पे ना चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये हमारी यहाँ पे अब आठ चैन होंगी। देखिए जैसे हम एक एक बढ़ाते जा रहे हैं ना, सेम वैसे ही एक मिनट, ये हमारे है ना आठ नहीं, हमें सात रखनी होंगी क्योंकि यहाँ पे हमारी छः चैन हुई थी। जो पिछली हमने चैन ली थी ना वो छः थी, छः के ऊपर हम सात चैन बनाएंगे। तो इसी तरह से है ना हम एक एक चैन इसमें बढ़ाते जाएंगे। तो आपको समझ आ ही गया होगा कि हमें एक पफ से दूसरे पफ में जाने के लिए एक एक चैन यहाँ पे बढ़ाते जाना है। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि अगर ये कटोरी जैसा हो जाता है तो आप एक की जगह दो चैन बढ़ाना। जैसे हमने यहाँ पे सात बनाई है और आपका ये है ना थोड़ा झोल आ रहा है, कटोरी जैसा हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, ए जैसे आपने सात बनाई है तो सात नहीं बनाएंगे, आप आठ बना लेंगे वहाँ पे।
तो ये इस तरह से यहीं पे हमें ना, मैंने ये इतना ही बड़ा बनाया है क्योंकि मुझे इससे ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए था। आपको जितना भी बड़ा बनाना है उसी हिसाब से आप है ना एक एक चैन ऐसे ही बढ़ाते जाइए। जब हम इसमें एक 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 करके इसी तरह से बढ़ाते जाएँगे ना तो आप चाहें तो थालपोश और बड़ा थाली का बना सकते हैं या फिर है ना परात का बनाना है तो और बड़ा बना सकते हैं, जितना बड़ा चाहिए उतना बना लें। तो अब हम इसमें ना वाइट वाली ऊन, जितना बड़ा आपको बनाना है उतना बनाने के बाद हम दोबारा से ये वाइट वाली ऊन लेंगे इसमें। और ऊन लेने के बाद देखिए ये जो यहाँ पे जहाँ पे हमने जोड़ा था ना वहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे हम। एक मिनट, ये मेरा ग्रीन वाला निकल गया तो मैं ये दोबारा से निकाल रही हूँ, ये खुल गया था। तो अब हम इसमें ना ये वाइट वाली ऊन जॉइंट कर लेंगे और ग्रीन वाली ऊन को यहाँ पे ही कट कर देंगे। उसके बाद हम इसमें देखिए इस तरह से है ना, ये देखिए इसके जो ये बीच में है ये पफ के ऊपर ही है ना, यहाँ पे डाल के हम इस तरह से एक पफ बनाएँगे। देखिए एक बार क्रोशे के ऊपर लिया, ये दो बार और ये तीन बार, ये हम पफ के ऊपर ही बना रहे हैं और इन सबको हमने एक साथ निकाल दिया और ये अगले वाले पफ में डाल के हमने इसे जॉइंट कर लिया इस तरह से। तो ये हमारा एक पफ इस पे बन गया। बनने के बाद देखिए ये है ना एक छोटा सा पफ इसमें बन गया। उसके बाद जो हमारी ये चैन है, इन सब चैन में डालते हुए हम सिंपल स्टिच से देखिए इस तरह से निकालते जाएँगे। ये चैन के बीच में डालेंगे और उनको ऐसे ही निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे करके हम है ना दूसरी तरफ यहाँ तक पहुँच जाएँगे। तो ये पूरी चैन में हमने कर लिया है। अब हम यहाँ पे आ गए हैं। अब हम देखिए इस पफ के बीच में डालेंगे इसे और यहाँ पे हम इस तरह से इसे खींचेंगे। एक बार लिया, दो बार और ये तीन बार, और अब हम इन सबको एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। तो ये पफ बन गया और दूसरे पफ पे इसे सिंपल स्टिच से जॉइंट कर देंगे इस तरह से। तो ये दो पफ के ऊपर इस तरह से एक एक पफ हम बनाते जाएँगे। अब जो हमारी ये चैन है इन सब चैन में इस तरह से निकाल लेंगे। तो आपको तो ये देख के ही समझ आ जाएगा कि हमें किस तरह से बनाना है। तो इसी तरह से है ना हम यहाँ पे भी बना लेंगे और पूरे में इसे कंप्लीट कर लेंगे। तो ये वाइट वाला हम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। इसके ऊपर हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए जब हम यहाँ पे लाके ना इसे यहीं पे वाइट वाली ऊन को कट कर देंगे ना तो इसमें येलो वाली ऊन जोड़ेंगे। मैं आपको ये एक साथ बता रही हूँ जिससे आपको है ना कोई कंफ्यूजन ना हो। जैसे हम वाइट वाला पूरा कर लेंगे पहले, फिर हम इसमें येलो वाली ऊन जॉइंट करेंगे। और जॉइंट करने के बाद देखिए इस तरह से ये देखिए, ये जो इसके ऊपर वाला है ना पफ के, थोड़ा पास से देख लीजिए आप। यहाँ पे हम एक, दो दो चेन ली और इसी में डाल के ये देखिए हाफ़ क्रोशिया बनाया। देखिए इसमें डाला और ये दो फंदे निकाल लिए, एक क्रोशिया के ऊपर रहने दिया। फिर यहीं पे डालेंगे, फिर दो फंदे निकाल लेंगे एक क्रोशिया के ऊपर। अब इन सारों को एक साथ निकाल लेंगे। फिर हम दो चैन लेंगे और इसी में डाल के यहाँ पे एक सिंपल स्टिच से जॉइंट कर देंगे। फिर हम यहाँ पे दो चैन लेंगे, दो चैन हो गई, दो चैन लेके इसमें ही डालेंगे और ये देखिए दो फंदे निकाल लेंगे एक क्रोशे के ऊपर, फिर इसी में डालेंगे दो फंदे निकाल के एक क्रोशे के ऊपर, फिर से डाला, फिर दो फंदे निकाले और एक क्रोशे के ऊपर। तो ये टोटल चार हो गए। अभी सभी को एक साथ निकाल दिया, फिर दो चैन लेके नीचे यहीं पे सिंपल स्टिच से जॉइन कर दिया। फिर हम इसमें ना दो चैन लेंगे और सेम उसी तरह से जैसे हमने ये बनाया था, देखिए दो फंदे निकाल देंगे, एक क्रोशे के ऊपर रहने देंगे, फिर दो फंदे निकाल देंगे एक क्रोशे के ऊपर, फिर से डाला, फिर दो फंदे निकालेंगे और एक क्रोशे के ऊपर। इन सबको अब हम एक साथ निकाल देंगे। फिर हम दो चैन लेंगे और दो चैन लेके हम यहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। तो ये हमारी है ना इस तरह की ये ना इस पफ के ऊपर पट्टी बन के तैयार हो जाएगी। अब जो हमारी ये नीचे चेन है उसमें हमें क्या करना है, देखिए ये वाइट वाली है ना, इसके बीच में डाल के इसे जैसे हमने पहले ग्रीन में किया था ऐसे अब वाइट में डाल के हम देखिए इस तरह से ही निकाल लेंगे। सिंपल स्टिच है ना, इसमें डाला और ये निकाल लिया, फिर इसमें वाइट वाले में डाला, फिर ये निकाल लिया। तो ऐसे ही हम दूसरी तरफ सेम तरीके से पहुँच जाएँगे। ये देखिए, और फिर हम ये दूसरी तरफ पहुँचने के बाद हम यहाँ पे ये वाली जैसे हमने ये तीन पत्तियाँ बनाई हैं ऐसे ही बनाएँगे। तो ये इसके कोने पे डालेंगे, ये देखिए ये हम यहाँ पे डालेंगे, दो चैन लेंगे और दो चैन लेने के बाद हम यहीं पे डाल के देखिए एक दो फंदे निकाले एक क्रोशे के ऊपर, फिर डाला, फिर दो फंदे निकाल दिए एक क्रोशे के ऊपर से डाला, फिर दो फंदे निकाल दिए एक क्रोशे के ऊपर, चारों को एक साथ निकाल दिया, फिर दो चैन ली और वहीं पे डाल के ये सिंपल स्टिच से जॉइन कर दिया। फिर हमने दो चैन ली और वहीं पे डाल के हमने फिर से देखिए सेम तरीके से दो फंदे निकाले एक क्रोशे के ऊपर, और ये हमने तीन बार किया है।
ये टोटल चार हो गए। अब हम सभी को एक साथ निकाल देंगे, दो चैन लेंगे और यहीं पे इसे सिंपल स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। फिर हम दो चैन लेंगे और तीसरी पत्ती भी हम सेम तरीके से बना देंगे। जैसे हमने यहाँ पे ये दो बनाई है और इधर तीन बनाई थी, फिर हम चैन बनाएँगे और फिर इस तरह कर लेंगे। तो ऐसे ये पूरा कंप्लीट करके मैं वाइट और येलो दोनों पूरा कंप्लीट करके दिखा रही हूँ अब आपको। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह का ये बनेगा। ये मैं थोड़ा आपको है ना छोटा लग रहा होगा क्योंकि पता है मुझे ये थोड़ा छोटा ही चाहिए था, आप जितना चाहें उतना बड़ा बना लेना। तो ये देखिए एक एक करके जो हमने ये बढ़ाया था ना, ये वो है। अब हम यहाँ पे ना ये येलो वाली ऊन है, इसे हम कट कर देंगे। जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे डाल के इसे से ही हमने कट कर दिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, आप चाहे ब्लू वाली लें, येलो ग्रीन वाली लें, जो सी ऊन चाहें वो ले सकते। और इसमें यहीं पे ये इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। देखिए पहले नॉट लगा ली और यहाँ पे जोड़ दिया है ये। ये देखिए इस तरह से ये जोड़ दिया। अब हम यहाँ पे है ना इसका बॉर्डर बनाएँगे। तो एक दो तीन चार, चार चैन ली और इसके ऊपर साइड पत्ती में इसे सिंपल स्टिच जोड़ दिया है इस तरह से। फिर एक दो तीन चार, चार चैन ली और ये नीचे की साइड में जहाँ पे हमने ये जोड़ा था ना पत्ती, वहाँ पे जोड़ के इसे इस तरह से बैठ दिया। तो ये देखिए ये पत्ती का हमारा बॉर्डर बन गया है। फिर हम इसमें ना चार चैन लेंगे और ये ऊपर की साइड में इसे सिंपल स्टिच से जोड़ देंगे। फिर हम चार चैन लेंगे और इसे नीचे की साइड में जोड़ेंगे इस तरह से, और ये यहाँ पे इसे जोड़ देंगे। तो ये हमारा है ना पत्ती का बॉर्डर इस तरह से बन जाएगा। फिर चार चैन लेंगे, ऊपर की साइड में जोड़ेंगे और फिर से चार चैन लेके ये इसके यहाँ पे नीचे जोड़ देंगे सिंपल स्टिच से ना, सेम तरीके से वही। और जैसे ये वाली बॉर्डर है, देखिए हमारा ये पत्तियाँ का बॉर्डर बन गया है। देखिए ये पत्ती और भी खूबसूरत सी लगने लगी है एकदम। अब हम येलो वाली ये जो चैन है इसमें डालेंगे और ये ग्रीन वाली उनसे भी सेम तरीके से करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये डालेंगे और ये इस तरह से निकाल देंगे। ये देखिए तो ऐसे ही हम इस कोने पे जाएँगे और फिर जैसे इसका बॉर्डर बनाया है, इस वाली पत्ती का भी हम सेम तरीके से बॉर्डर बना लेंगे। देखिए, ये आगे वाली पत्ती है ना, इसका भी बॉर्डर सेम तरीके से बना लेंगे। फिर यहाँ पे चैन बनाएँगे, फिर यहाँ पे बना लेंगे। तो ऐसे ही हमें ना ये पूरा का पूरा हम कंप्लीट करेंगे। तो ये पूरा कंप्लीट करने के बाद ये कैसा लगेगा, फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये मैं थोड़ा से दिखा रही हूँ, ये हमारा कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। ये देखिए, पूरा कंप्लीट करने के बाद कुछ इस तरह का दिख रहा था ये। मैं थोड़ा पास से दिखा रही हूँ अब आपको। और हाँ, अब मैं आपको बता देती हूँ कि अगर इसमें ना आपको झोल आए या ये कटोरी जैसा हो तो हमें क्या करना है, उसके लिए हम है ना, ये देखिए, जैसे हम एक एक चैन बढ़ाते जा रहे थे ना यहाँ, पहले एक ली, फिर दो, फिर तीन, तो ऐसे ही जब भी आपको लगे कि ये कटोरी जैसा होता जा रहा है तो जैसे तीन चैन हमें लेनी है तो तीन की जगह हम चार ले लेंगे, यानी कि एक की जगह हम दो चैन बढ़ा लेंगे, तो ये इसका साइज़ एकदम ठीक हो जाएगा। फिर ये बिल्कुल भी एकदम कटोरी जैसा नहीं लगेगा, एकदम इक्वल आएगा, क्योंकि सबका बनाने का तरीका थोड़ा अलग-अलग होता है, थोड़ा टाइट हाथ चलता है तो उनके में ना थोड़ा शेप कटोरी जैसी बननी शुरू हो जाती है, तो उसके लिए आप ऐसा ही करें, आप एक की जगह दो बढ़ा लें चेन और तो ये बिल्कुल सही होगा। तो चलिए, आपको ये कैसा लगा है मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, आपका एक कमेंट आप मुझे करेंगे और मुझसे कुछ पूछेंगे तो मैं हर कमेंट का जवाब देती हूँ, और आप इसमें बता पाएंगे कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझसे ज़रूर पूछना। तो आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, आप मेरा इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी पे भी लॉग इन कर आप देख सकते हैं, वहाँ पे जाके भी मैं वहाँ पे भी अच्छी अच्छी पोस्ट डालती रहती हूँ। Bye everyone and thanks for watching. Enjoy this video.